आप देख रहे हैं समाचार एजन्सी अफ इंडिया में साइन नियूद नमस्कार दोस्तों समाचार एजन्सी अफ इंडिया की साइन नियूद में एक बार पिर आपका स्वागत है शहर का एक प्रतिष्टित परिवार मालू परिवार में राजनेतिक सूच समझ के धनी कॉंग्रिस के एक आधार इस्तंबर रहे स्वर्गी महेश चंद मालू के भाई सुर्गी महेश चंद मालू के पुत्र पुनीत मालू के यहाँ आपको दिख रहे होंगे यह उमेश मालू जी के पोते हैं इनका नाम दर्शित मालू है और यह 11 साल के हैं सिर्फ 11 साल इनकी आयो है और इनके दोरा रामायन के पंग्तियों को किस तरह रैप सौंग के जरिए व बहुत छोटी सी उमर में एक बहुत बड़ी इनकी उपलब्धी मानी जा सकती है आईए अब हम आपको सुनाते हैं समाचार एजनसी अफ इंडिया की साइन यूज में अखलेश दुबे की इस रिपोर्ट के जरिये कि किस तरह से दर्शित मालू इसे शब्दों में पे रो आईए सुनते हैं ज़्या था उन्हें ग्यान वो चलाए जो बारतों निशाना अचू कुनिकी तीन और छोटे से भाई तीनों में प्यार और एक का समाई जूएमबर पे वो उठाये ऐसे बान को अयोध्या ने पाल लिया सी जल सी माई वर के कही माता की जिन में कुछ और मंत्रा की बातों प कि मांग कि राम जी को पेज़े दौह साल बन बास अभरतों को सौब्ड़े सारा राज़ पाठ उदासों के राज्जा ने दिया आदेश पर राम जी ने इसे भी किया सुईकार लक्ष्मन और सी दामा भी उनके साथ त्याप कर दिये वो भी सारा राज़ पाठ ये पना जल रमसर दबर राम की ने अठा सुना का राम सगल बुल भाम की ने दूनन सु था शृर राम की शृर राम जी लंका प्तिरावन को जब प्ता चला राम जी के हलाक तब उनकी बेंघ करिजंगर परबु शृर हे नको बात पर मत बीटा करूठ गरूर्प तो उनसे कोई उत्सुब तब लक्षमेंड ने काडिना कुस्की ताकि ना वो करे पास आने की भूल जब रावन को मिली ए खबर बेहन के बदले के लिए इस बेसबर उचल से उठा लिया माता सीता को करे पुष्पक वीमान पे सफर जिटाई उने किया रोकने का प्रयास हो ग गए सुखवीर के उने पास लेके मदद की थोड़ी आस्तववानर से ना खोजे महिया को लक्षमेंड होसला दे भाईया को समुद्र चोर पे मिला सामपधी उसने दिखाया लंका को बशी बली भी नतयार कर दिये खुड के समंदर पार अशोग मन में माता सीता को बताया मै राम दूथ हनुमान फिल नंका में मचा के उत पात बन गए बंधी रावन के पास पूछ पे आग लगाए वो उनकी नंका कर दिये पूरा राम मैं कता सुनाता राम सकला गुनता मदी ये रामायन है बुन्या कता श्री राम की श्री राम की अब सब इकावसे की सवाल कैसे करेंगे समुद्र को पार जल देव की पूजा कर राम से तुका हुआ निर्वान वही वी भीशन वी रामजी के दल में देता वो लंका की खबरे जग टालन चाहे प्रबू अंगत को भेजे वो लंका ववन में पर्रावन में एंकार उसको जंग ही तस्वीकार अंगत पे वो हम ला करा के शांती दूत का किया अबमान जब हुई जंग की शुरवात कुमनिक को दोन खूकार वानर से न पे बड़े भारी पर सुखबीर से गए हार पर हुआ कुम करन का आना पर उसको भी परापचताना खुद की हार देखके रावन ने चुना चल का मार अपनाना रावन पुत्र ने फिर चल से लक्ष्मन पे छोड़ा एक बान संजीवनी बूटी के खातिर परवत उठा लिये हनुमान रावन पुत्र का भीवा अंत रावन पुत्रा कन्नि को जणा दश्रानन लेके दस्तर ऐसा रगा रावन तो है अमर शीश कटे तो गिये वो दुबारा रावन हस्ते ही तवाजा रब रहू ने पेट पे करके वार लंक पजीका किया संगार माता सीता से मिलके भाव खो गए थे भगवान एयो जगी और चल पड़े वापस मैया सीता संग प्रभुराम मैं कता सुना दां रामता पुर दामी ये रामायन है पुन्यटता स्री आमी ये रामयन है पुन्यटता स्री आमी सुना आपने कितने अच्छे तरीके से चहरे के हाव भाव भी आपने देखे बहुत ही सुन्दर तरीके से प्रस्तुत किया इस पूरे के पूरे प्रयास को कॉंग्रिस के अध्यक्ष रहे कॉंग्रिस के आधार स्थम रहे स्वर्गी महेश्चंद मालू के भाई स्वर्गी उमेश्चंद मालू के पोते और पुनीत मालू के ग्यारा वर्ष के पुत्र द समाचार एजनसी एफ इंडिया की साई नियूज के लिए अखलेश दुबे की रिपोर्ट अगर आपको समाचार एजनसी एफ इंडिया की साई नियूज में खबरें पसंद आ रही हूं तो आप इने लाइक सबस्क्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा फिलाल आप से अजयत लेना चाहेंगे हम फिर आजर होंगे जय हिंद अ हूँ है झाल झाल